हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों, यदि हम अपनी रेलवे की और रेलवे की ट्रेनों की बात करें तो हमारी भारतीय रेलवे हमेशा से ही स्थानीय भाषाओं की, स्थानीय मुद्दों की जो इज्जत है वो करती रही है। चाहे हम बात करें साउथ इंडिया की, जहाँ की जो ट्रेनें हैं उनका जो ट्रेन बोर्ड है या फिर उनकी जो अनाउंसमेंट है वो हमेशा वहाँ की स्थानीय भाषा में होती है। चाहे हम बात करें केरल की, जहाँ की जो स्थानीय भाषा है वो लगभग मलयालम है, वहाँ की ट्रेनों का जो ट्रेन बोर्ड होता है वो भी मलयालम में लिखा होता है। साथ ही साथ तमिलनाडु की ट्रेनों का जो ट्रेन बोर्ड है वो तमिल में होता है। या फिर हम बात करें कर्नाटका की ट्रेनों की, तो कर्नाटका की ट्रेनों का जो ट्रेन बोर्ड होता है वो कन्नड़ में होता है। लेकिन दोस्तों बिहार में ये अभी भी गायब दिखता है और यहाँ पे दोस्तों इसी गायबता को फिर से लाने के लिए एक बड़ा एक्शन हुआ है हमारे देश की संसद में। दोस्तों क्या एक्शन हुआ है आज के इस वीडियो में इसी बारे में बात करेंगे पूरी डिटेल के साथ। दोस्तों इससे पहले यूज़ करूँ मेरा आपसे आग्रह, यदि भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और कोई शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो दोस्तों अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यदि हम यहाँ पे इस सेक्शन की बात करें तो यहाँ पे दरभंगा के सांसद गोपाल जी ठाकुर जी ने लोकसभा में एक बड़ा प्रश्न पूछा था कि जब हमारी भारतीय रेलवे दक्षिण भारत के राज्यों की जो वहाँ की भाषाएं हैं ट्रेनों पे अंकित करती है, तब जो मिथिला की आम भाषा है यानी कि मिथिलाक्षर, उसमें रेलवे स्टेशनों के नाम क्यों नहीं लिखे जाते, वहाँ की ट्रेनों के जो ट्रेन बोर्ड होते हैं वो मिथिलाक्षर में क्यों नहीं होते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे इसका जो जवाब है वो संसद में दिया गया और साथ ही साथ एक लेटर भी रेल मंत्रालय की तरफ से इशू किया गया है बिहार सरकार को, साथ ही साथ पूर्व मध्य रेलवे को, जिसमें कुछ जानकारियां मांगी गई हैं। सबसे पहले यहाँ पे बिहार सरकार से अप्रूवल मांगी गई है मिथिलाक्षर में रेलवे स्टेशनों का नाम लिखने की, साथ ही साथ ट्रेनों का जो नाम है उनका जो बोर्ड है वो मिथिलाक्षर में लिखने की, और साथ ही साथ यहाँ पे पूर्व मध्य रेलवे से पूछा गया है कि कौन-कौन से ऐसे स्टेशन हैं जिनका नाम मिथिलाक्षर में लिखा जाए, और साथ ही साथ कौन-कौन सी मिथिलांचल की ऐसी प्रमुख ट्रेनें हैं जिनका नाम मिथिलाक्षर में लिखा जाए। इसके लिए यहाँ पे जो डिमांड है क्वेश्चन की वो की गई है। दोस्तों यदि हम यहाँ पे बिहार के प्रमुख रेलवे स्टेशनों की बात करें जिनका नाम मिथिलाक्षर में लिखा जा सकता है तो उसमें दरभंगा, मधुबनी, सीतामढ़ी, समस्तीपुर, बेगूसराय, खगड़िया, पूर्णिया और कटिहार है। इन सभी रेलवे स्टेशनों के जो नाम है उन्हें मिथिलाक्षर में लिखा जाएगा और साथ ही साथ यहाँ की जो प्रमुख ट्रेनें हैं उनका नाम भी मिथिलाक्षर में लिखा जाएगा, जिस कारण से जो मिथिला की आवाज़ है वो देश के अलग-अलग भागों में पहुँचेगी। दोस्तों इस बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। दूसरा इतना ही, मिलेंगे फिर वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।